क्टीज खेट करें यह दो आप्टर लॉंग टाइम मैं आज व्लॉग शूट करें हुँ पुझे बहुत अच्छा लग रहा है सिरियसली विगॉज मैं इससे पहले भी बहुत बार ट्राइ किया कि मैं व्लॉग शूट करूँ बट कुछ ना कुछ रीजन से मैं नहीं वह कर प मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और बाज में देगए बेल आइकन को भी प्रेस कर देजिए जिसे आगे आने वाले मेरे सबी वीडियो पासा नहीं से देख सके तो मैं अभी निल्स लगाया हैं मैं वुलग आपसे शेर करने वाली हूं तो stay tune अभी बज रहे है शाम के सबाट तो पसंच बजने को आया है और हम लोग छे साड़े छे बचे गुद़रा के लिए निकलने वाले हैं जो लोग मुझे जानते हैं उन्हें तो पता ही है कि मैं कहां रहती हूँ और क्या है बट जो लोग नए है यहांके नहीं है और सब्सक्राइबर जो हुझे जो लोग नहीं जानते हैं उनको मैं बता दू कि I am from गुजरात और हम लोग बड़ोदा में रहते हैं और मेरे मम्मी पापा और मेरे इनलोज गोद्रा में रहते हैं सो हम लोग आज जाने वाले हैं गोद्रा और वहाँ से कल सुबह अरली मॉर्णिंग हम लोग निकलने वाले हैं जहांपे भी निकलने वाले हैं सो वो भी मैं शूट करूँगी इसी व्लॉग में सो स्टे टून फॉर देट और बाहर का वसम बहुत ही अच्छा हो चुका है सो चलो वो पहले देख लेते हैं कि कैसा लग रहा है सो गाइज एजुकेंसी की बाहर बहुत ही ठंडा मौसम हो रहा है अभी अभी तगडी वाली बारिश हुई है सो मुझे ये मौसम बहुत ही अच्छा लग रहा है हम जल्दी से जल्दी निकलने का ट्राइ करेंगे बढ़ पार्थ अभी तक आये नहीं है सो मैं उनका वेट कर रही हूँ सो यह मैं पहले रेडी हो जाती हूँ उसके बाद आपसे मिलती हूँ जिससे वो आये और हम तूरंद निकल जाए क्योंकि बार बारिश भी स्टार्ट हो गई है सो अगर मैं रास्ते में शूट करूँगी तो आप लोग वो देखने को सब्सक्राइब लेगा से निकलने के बाद बीच में खाना खाने के लिए रुके थे और उसके बाद घर पहुंच गए थे सो मैंने आगे का वलोग कुछ भी शूट नहीं किया है खाना काने के बाद क्योंकि देर हो गए थी बहुत ही पहुंचते पहुंचते सब्सक्राइब अब बज़ रहे हैं सुबह के साड़े चार और हम लोग निकल रहे हैं घर से सो या मैं अब जो भी होगा लगे शूट करूंगी तो आप इंजोई जरू करना सो तब तक के लिए बाबाई अब 5 बजने को आए है मेरी फ्रेंड आ गई है वहां पर पार्क खड़े और एक फ्रेंड आ रही है झाल सो यहां पर बीच में होटल सर्वोत्तम थी वहां पर हम लोग नास्ता करने के लिए रुके हुए थे और गाइस व्लोग में ज्यादार आपको गुजराती लैंग्वेज ही मिलेगी तो माइंड मत करना सब यहां पर मस्ती कर रहे थे और थोड़ा बहुत सामा नेजस कर रहे थे लगेश थोड़ा ज्यादा था उसकी वज़े से यहां पर नास्ता करने के बाद आगे के लिए निकलेंगे जहां पर हम जाने वाले है वहां पर और मैं कहां जा रही हूँ वह आपको लास्तक देखना होगा तभी आपको पता चलेगा सो स्टे टून फॉर धेट निबी गाट नो चिल नो चिल नो चिल निबी और सी गाट नो चिल अपको लोगों को रास्ते में बहुत ही अच्छा एट्मोस्फियर मिला था क्योंकि हलकी हलकी बारिश हो रही थी और गाईज आप लोग देखी सकते हो मौसम कितना अच्छा हो रहा है बहुत ही ठंडा एट्मोस्फियर था ऐसा भी नहीं था कि गर्मी लग रही थी या कुछ भी तो आप लोग भी थोड़ा व्यू इंजोए कर लो झाल तो फाइनली हम लोग यहां पर जो हमने होटल बूक की थी वहां पर हम पहुंचने को आए है हम लोग पांच साढ़े पांच को निकले थे और अभी पहुंच गए है हम लोग आये है उदेपूर मैंने अभी तक रिवीन नहीं किया था कि हम लोग कहा जा रहे है बठा हम उदेपूर में है और हम लोग होटल में आ गये है जो होटल है वह बहुत ही अच्छी और इससे जो बहार का व्यू है वह बहुत ही अच्छा रहा है सो मैं वह अपने दूसरे व्लोग में आपको सब दिखाऊंगी सो अभी हम आये है तो ठके हुए है तो थोड़ा रेश कर लेते हैं और सो लेते हैं सो मैं उठके आप लोगों को मिलती हूं सो गाइज अभी मैं अपने रूम में ही हूँ सो मैं जो भी व्लोग ऐपलोड करूंगी वह मैं भी 10-15 मिनित का ही रखूंगी जिसे आप लोग भी बोरना हो जोकि फीर बहुत लंबा व्लोग हो जाएगा तो आप लोगों को भी बोरिंग लगेगा तो मैं दस परंदा मिनिट के ही व्लोग शेयर करूँगी चीसे में व्लोग भी अच्छे से आपसे शेयर कर सकूँगी सभी चीजे डिटेल्स में भी बता सकूँगी और आप लोग इंजोई भी कर पाओगे और गाइज अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज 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 सब्सक्राइब कर देना तो थेंक्यों वाचिंग और लव यू आल मिलते हैं दूसरे पार्ट में बाबाई